श्रावन मास में द्वारिकाधीश मंदिर में घटाओं और हिंडोलों के विशेश आयोजन किये जाते हैं माना जाता है इन आयोजनों के माध्यम से ठाकुर्जी के लाड़ लड़ाय जाने के साथ साथ बाहर के मौसम की अनुभुती भी कराई जाती है इसी क्रम में उस्टी मारगिय संप्रदाय के विश्वप्रसिद्ध ठाकुशी द्वारिकाधीश महराज के मंदिर में श्रावन मास में नौप्रकार की घटाओं का आयोजन किया जाता है विभिन रंगों की घटाओं के माध्यम से ठाकुशी को बाहर के मौसम की अनुभुती भी कराई जाती है इसी क्रम में श्रावन मास की दश्मीतिति को प्रतिवर्ष की भाते इस बार भी विश्वप्रसिद्ध काली घटा के मनुरत का आयोजन किया गया काली घटा के आयोजन के अपसर पर मंदिर के जगमोहन परिसर को काले रंग के विशेश प्रकार के कपड़े से सजाया और सवारा गया था तो वहीं मंदिर में बादलों के गड़गडाहट के माध्यम से सितारे और चंद्रमा के साथ बारिश का मौसम भी तैयार किया गया था जो भक्तों को अपनी ओर आकशित कर रहा था वहीं काले रंग की पोशाग धारण कर नैना अभिराम छबी में ठाकुर जी के आलो के छटा देख देही बन रही थी आपको बता दें की द्वारिका धीश में आयोजित काली घटा विशु प्रसिद्ध है इस घटा के दर्शन करने के लिए न केवल स्थानिय बलकि दूर दरास से भी बड़ी संख्या में श्रधालू मंदिर पहुँचते हैं और दर्शन कर उन्यलाप अरजित करते हैं अच्चते हैं प्रगल करिंड करिंड हाओ हाओ लग अराओ हाओ लग हाओ लाँ कर दोघस वाइब बाँ अँछ्डबाँ अँछ बता को लाँ लाँ बता ही कई झच झा हाँ लाँ जज जए जग बता ही गजन चे पुल झाई एषते हमाल टॉरति रती मीचल मरे भुक जह डआर को झाल झाल